नमस्कार, आप सभी का स्वागत है द न्यूज़ 15 में और मैं हूं स्नेहा जायसवाल आपके साथ। एक समय दुनिया के सबसे करिश्माई स्पोर्ट एंटरप्रेन्योर रहे IPL के पहले चैयरमैन की Personal Life की बहुत सारी कहानियां रंगीनियत से भरी हुई है। इस कहानी में शोहरत है, बुलंदी है, रसूख है, अहंकार है और दर्द भी बेहिसाब है। तो आज मैं जिनके बारे में आपको बताने जा रही हूं वो और कोई नहीं बल्कि Lalit Modi हैं, जो आजकल Sushmita Sen के साथ रिश्तों को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। तो वहीं आपको बता दें कि Sushmita Sen के साथ अपने रिश्ते को लेकर Lalit Modi ने मुहर लगाकर सबको चौंका दिया है, लेकिन ये पहली बार ऐसा नहीं है। Lalit Modi को जानने वाले ये अच्छी तरह से जानते हैं कि वो अक्सर ऐसे ही दुनिया को चौंकाते रहे हैं। कभी पॉकेट मनी से कार खरीदकर पिता को चौंकाया, फिर क्रिकेट को IPL के जरिए घर-घर पहुंचाकर बीसीसीआई से लेकर दुनिया को चौंकाया और IPL घोटाले में नाम आने पर सबको हैरानी में डाल दिया। और इनका ऐसे चौंकाने का सिलसिला यहीं तक नहीं रुका। Lalit Modi ने भारत के भगोड़े विजय माल्या की बेटी तक को अपनी पर्सनल सेक्रेटरी बनाकर नौकरी पर रखा। तो वहीं इतने सारे चौंकाने वाली खबरों के बीच एक खबर ये भी है कि Lalit Modi ने अपनी ही मां की दोस्त से शादी की थी। जी हाँ, Lalit Modi ने अपनी ही मां की दोस्त मिनल से शादी करने का फैसला कर पूरे परिवार को चौंकाया था। आपको बता दें कि Lalit Modi के बारे में कहा जाता है कि वो अपने परिवार में सबसे ज्यादा शॉर्ट टेम्पर वाले इंसान हैं। Lalit Modi किसी की नहीं सुनते हैं, लेकिन ज्यादातर उनके काम का अंदाज निराला ही होता है। तो चलिए आपको बताते हैं Lalit Modi की खुद से 10 साल बड़ी लड़की से प्यार करने की कहानी। तो ऐसे हुई थी Lalit Modi की मिनल से मुलाकात। Lalit Modi जब विदेश में पढ़ाई करने के लिए गए तो वहां पर ललित की बातचीत उनकी मां की दोस्त से हुई। वो दोस्त और कोई नहीं बल्कि Lalit Modi की पहली पत्नी मिनल थी। दोनों के बीच बातें होने लगी, दोनों की मुलाकातों का सिलसिला धीरे-धीरे शुरू हो गया। एक तरफा प्यार के शिकार थे Lalit Modi. आपको बता दें कि Lalit Modi और मिनल के बीच जब मिलने का सिलसिला शुरू हुआ तो Lalit Modi मिनल को एक तरफा प्यार करने लगे थे और मिनल को अपना दिल दे बैठे थे। अक्सर दोनों के बीच मुलाकातें होती रहती थी। शुरुआत में उन्होंने अपनी फीलिंग्स का इजहार नहीं किया। जब मिनल की शादी तय हो गई थी तब ठीक पहले Lalit Modi ने उन्हें अपनी फीलिंग्स के बारे में बताया था। मिनल ने ललित से की थी दूसरी शादी। जब Lalit Modi ने मिनल को अपनी फीलिंग्स के बारे में बताया तब उनकी बातें सुनकर मिनल काफी नाराज हो गई थी और उन्होंने Lalit Modi से बात करना बंद कर दिया था। आपको बता दें कि मिनल ने इजराइल मूल के व्यापारी सागरानी से शादी की थी, लेकिन कहते हैं ना कि प्यार अगर सच्चा हो तो पूरी कायनात उसे आपसे मिलाने में जुट जाती है। तो ठीक ऐसा ही हुआ Lalit Modi के प्यार में। इधर मिनल ने शादी तो कर ली थी, लेकिन उनकी ये शादी लंबी नहीं चल पाई और पारिवारिक झगड़ों के चलते मिनल और उनके पति अलग हो गए थे। तो ऐसे में एक बार फिर मिनल और Lalit Modi के बीच नजदीकियां बढ़नी शुरू हुई और साल उन्नीस में परिवार की रजामंदी के साथ शादी के बंधन में दोनों बंध गए थे। तो वहीं ललित की मिनल से शादी के फैसले ने मां बीना को कर दिया था सन्न। मिनल का परिवार और Lalit Modi का परिवार पहले से ही एक दूसरे को जानता था। जैसा कि हमने आपको बताया कि मिनल की पहली शादी नाइजीरियन जैक सागरानी के साथ हुई थी और उनकी एक बेटी भी पहले से थी। जब दोनों अलग हो गए तो वो लंदन, नाइजीरिया, सऊदी अरब होते हुए दिल्ली आई और Lalit Modi की मां बीना मोदी की मेहमान बनी। तब बीना मोदी अपने बेटे Lalit Modi के साथ अमेरिका में थी और एक केस में फंस गई थी। मामला सुलझने के बाद दोनों दिल्ली आए। यहाँ पर Lalit Modi की मिनल से मुलाकात हुई और बहुत जल्द ही Lalit Modi ने अपने माता-पिता को इसके बारे में बताया। तो ललित की मां बीना ये सुनकर सन्न रह गई थी और इस शादी के फैसले से ललित के माता-पिता दोनों ही नाराज थे। कुछ दिनों तक हर तरफ से धमकियों का दौर भी चल रहा था, लेकिन इन सब के बाद फिर शादी तक बात बन गई और 17 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को दोनों ने शादी कर ली थी। शादी के बाद मुंबई में रहने लगे थे Lalit Modi और मिनल मोदी। शादी के बाद Lalit Modi को अपने पिता की कंपनी गॉडफ्रे फिलिप्स में डायरेक्टर बना दिया गया था। यहाँ से Lalit Modi का सितारा आसमान छूने लगा। इसके बाद Lalit Modi और मिनल ने मुंबई का रुख किया, जहां पर दोनों से एक बेटा रुचिर और एक बेटी आलिया हुई। मुंबई के पेडर रोड पर के के मोदी फ्लैट में Lalit Modi अपनी पत्नी मिनल और दोनों बच्चे और एक सौतेली बेटी करीमा सागरानी के साथ रहने लगे। लेकिन इसके बाद Lalit Modi की किस्मत के सितारे उतरने लगे। इस दौरान उन पर कई आरोप भी लगे। वो अक्सर विवादों में रहने लगे, लेकिन इन सब के बावजूद उनकी शान और शौकत में कभी कमी नहीं आई। फिर IPL की कहानी एक अलग दास्तान है, जो दर्द उनके जीवन में आने वाला था। आपको बता दें कि 2018 में पहली पत्नी मिनल की कैंसर से मौत हो गई, तो वहीं फिर सालों बाद Lalit Modi Sushmita Sen के साथ रिलेशन को लेकर सुर्खियों में आए हैं। बाकी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए द न्यूज़ 15। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना न भूलें।